बारम पुझे बोधिसत बाबा साब डॉक्टर अमबेट करने जो तेरवी पृतिग्या हमें दिलाई और मैं अगर ये कहूँ कि तेरवी पृतिग्या, चौदवी पृतिग्या, पंदरवी पृतिग्या, सोल्वी और सत्रवी पृतिग्या, ये जो पंदरवी पृतिग्या हैं अगर एक शब्द में मैं कहूँ एकटा करके इनके कहूँ तो ये शील का मार्ग है, पंच शील जिसे हम बोलते हैं, भगवान बुद्ध का बताया हुआ पंच शील का मार्ग, इन पाँचों उसमें ये पाँच शील हमें बताये हैं, जिसको हमें जीवन में उतारना है, तो इसी बास से आप समझ सकते हैं कि नकेवल अस्टांगिक मार्ग में शील को रखा गया है और शील जो है वो जो धर्म का हमारा जो तीन अंग है महत्पोर अंग शील समाधी प्रग्या उसमें शील पहला आता है फिर यहाँ पर हमें बताया गया और बिल्कुल एक-एक को अलग करके बताया गया है तो इससे तेरही प्रतिग्या में भगवान बुद्ध ने कहा है कि मैं किसी भी प्राणी की हिंसा नहीं करूँगा हिंसा से दूर रहूँगा ऐसी प्रतिग्या बाबस साब ने हमें दिलवाई है अगर मैं पाली भाशा में कहूँ तो इसे यह भी कह सकता हूँ जैसे मैंने अपनी बार्मी पृतिग्या जब आपको मैं बता रहा था बाबस आपकी तो उसमें बताया था तो उसे कह सकते हैं पाणा तिपाता वेरमनी सिख्खा पदंग समादिया में यानि ये पाली भाशा में है और पंच शिलों में पहला सील है कि मैं किसी भी तरह की हिंसा नहीं करूँगा किसी प्राणी की हिंसा नहीं करूँगा तो ये तेरवी पृतिग्या है